जय हिंद guys, this is Satyam and welcome back to another video. और आज हम लोग करने वाले हैं एडवांस लेवल का core workout. देखिए, कोर स्ट्रेंथ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी भी प्लेयर के लिए, बैट्समैन हो चाहे आप बॉलर हो, आप जब बैटिंग करते हो, छक्के मारते हो या फिर ड्राइव मारते हो, तो सबसे ज़्यादा जो कोई मसल इंगेज होती है तो वो है core, abdominal muscle, trunk muscle और आपके साइड ऑब्लिक्स, तो ये सारे कोर में आ जाते हैं, ठीक है। और जो बॉलर हैं, बॉलिंग करते हैं, तो उनके लिए तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि वो अपनी कोर मसल्स को बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रेन करें, स्ट्रेंथन करें और उनको एडवांस लेवल पर ले जाए। तो गाइज, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए आपके सपोर्ट के लिए। और चीज़ गाइज, इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसी प्रो टिप दूंगा जिससे कि आप सारी एक्सरसाइजेस को बहुत ही इफेक्टिवली यूज़ कर सकते हो, यानी कि उनका जो लोड है, उनका जो इफेक्ट है वो और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। तो प्लीज़ आप मेक श्योर करें कि आप पूरा वीडियो एंड तक देखें, तो आपको वो प्रो टिप ज़रूर मिलेगी और वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी आपके वर्कआउट के लिए। तो चलिए फिर हम लोग मूव करते हैं हमारे एडवांस लेवल core workout पर। तो गाइस, पहली एक्सरसाइज जो हम करेंगे वो रहेगी सिंगल लेग रेसेस, और इसमें मैं यूज़ करूँगा मेडिसिन बॉल। आप चाहो तो कोई और चीज़ का भी यूज़ कर सकते हो, कोई भी भारी चीज़ जैसे कि स्कूल बैग या फिर कोई भी जो आपके घर में अवेलेबल हो, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना है, आपको अपनी मैट पर लेट जाना है, ठीक है। और उसके बाद मेडिसिन बॉल को पीछे रखना है, दोनों पैर को हवा में रखना है, ठीक है। फिर एक ऑल्टरनेटली एक एक पैर को उठाना है और उसको मेडिसिन बॉल से टच करना है। 2 3 4 5 6 7। अब देखिए इसमें क्या होगा, हमारे जो पैर है ना वो ग्राउंड पर टच नहीं होंगे, हमारे पैर जो है ना वो ऊपर रहेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद आप इसको ऊपर लाइए। गाइज, इस एक्सरसाइज के आप कम से कम एक सेट में 30 रेपिटेशन करिए और ऐसे 3 सेट करिए, ठीक है। तो गाइज, नेक्स्ट एक्सरसाइज जो हम लोग करेंगे वो रहेगी प्लैंक स्विच, और उसके लिए मैं यूज़ करूँगा तीन ऐसे कोन। आप बॉटल वगैरह का भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, आपको तीनों कोन जो है ना ऑल्टरनेटली भी ऐसे रखना है। पहला कोन ऐसा रहेगा, दूसरा कोन उसके थोड़े से आगे रहेगा और तीसरा कोन यहाँ पर रहेगा। तो बेसिकली एक ट्राइंगल शेप में रखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्लैंक पोजीशन में आ जाएंगे, ठीक है। और फिर अपना जो एक हाथ है ना उससे टैप करेंगे तीनों को ऑल्टरनेटली। देखिए गाइस, इसको करते टाइम आपको ना अपने प्लैंक की पोजीशन है ना उसको बिल्कुल भी नहीं हिलाना है, आपको सिर्फ अपना हाथ हटाना है और हाथ को मूव करना है। अब देखिए, जिनकी कोर स्ट्रेंथ अच्छी होगी तो वो इस एक्सरसाइज को ईजिली कर पाएंगे, और जिनकी कोर स्ट्रेंथ थोड़ी वीक रहेगी तो उनका जो पॉस्चर है वो थोड़ा बिगड़ेगा, लेकिन आप ट्राई करती रहिए तो ये चीज़ भी आ जाएगी। और गाइस, इस एक्सरसाइज को आप कम से कम 1 मिनट तक रेगुलर करिए, ठीक है। और 1 मिनट के ऐसे 3 सेट करिए।
तो गाइज मूव करते हैं हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज पर, और इस एक्सरसाइज का नाम है पुशअप प्लैंक वेरिएशन। और मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे करना है। इस एक्सरसाइज में आपको चाहिए पड़ेगी एक टेनिस बॉल। तो पहले मैं आपको करके बता रहा हूँ आपको क्या करना है। आपको अपनी पुशअप्स की पोजीशन में होल्ड करना है पहले तो, ठीक है, और फिर इस बॉल को उठाना है, ठीक है, और यहाँ से इसको ड्रॉप करना है। तो गाइस आप इस एक्सरसाइज में काउंटिंग फॉर्म में करिए, यानी कि आप काउंट करिए कि आपने कितनी बार बॉल को ड्रॉप करा और कैच करा। तो फॉर एग्जांपल आपने एक बार ड्रॉप करके कैच करा तो वो एक रेपिटेशन हो जाएगा। तो फिर इसके कम से कम 15 से 20 रेपिटेशन करिए, और 15 से 20 रेपिटेशन का एक सेट होगा, फिर आप इसके 3 सेट करिए। तो गाइज नेक्स्ट एक्सरसाइज जो हम लोग करेंगे उसमें चाहिए पड़ेगी हम लोग को दो ऐसे ईंट। और पहले मैं आपको करके बताता हूँ कि आपको क्या करना है। आपको अपनी जो लेग रेसेस होल्ड वाली पोजीशन होती है उसको होल्ड करके रखना है, ठीक है। अब इस पोजीशन में हम क्या करेंगे, अपने दोनों ईंट को पीछे रखेंगे और फिर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। अब इस एक्सरसाइज को करते टाइम आप मेक श्योर करें कि जब आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो आपकी जो बैक है ना पूरी पीछे टच ना हो जाए, यानी कि ये जो पोर्शन है ना आपको सिर्फ अपने हिप्स पर रखना है और थोड़ा बहुत लोअर बैक का सपोर्ट लेना है, पूरा सपोर्ट अपनी बैक से नहीं लेना है, ठीक है। को ऐसे नहीं करना है, आपको यहाँ पर इस पोजीशन में रहकर इसको कॉन्ट्रैक्ट करना है। इस एक्सरसाइज में आपको स्टेबिलिटी भी चाहिए पड़ेगी और साथ में स्ट्रेंथ भी। तो प्लीज़ आप मेक श्योर करें कि आप इसका फॉर्म सही रखें। और इस एक्सरसाइज के अगेन आप कम से कम 20 से 25 रेपिटेशन करिए एक सेट में, और फिर वैसे 3 सेट करिए। तो गाइज अब मूव करते हैं हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज पर, और इस एक्सरसाइज में आपको चाहिए पड़ेगा एक ऐसा थेराबैंड, ठीक है। अगर आपके पास थेराबैंड ना हो तो आप साइकिल का ट्यूब का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको इस थेराबैंड को पूरा कॉन्ट्रैक्ट करना है। ये इसका इतना रेजिस्टेंस होता है, इसको और बढ़ा देना है, ठीक है, और अपने सामने रखना है, ठीक है। अब जब आप इस पोजीशन में होल्ड करोगे ना तो आपका जो पूरा लोड है ना वो अपोजिट साइड के ट्रंक और साइड ऑब्लिक्स में आ जाएगा, यानी कि मेरा जो कॉन्ट्रैक्शन अभी आ रहा है वो पूरा इस साइड आ रहा है, ठीक है, यानी कि पूरा लोड इस साइड आ रहा है, ठीक है। अब इस पोजीशन में आपको क्या करना है, आपको स्लोली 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 नीचे जाना है स्क्वाट्स की पोजीशन में, ठीक है, और फिर ऊपर आना है, ठीक है। फिर स्लोली स्लोली नीचे जाना है और फिर ऊपर आना है, और ऊपर आते वक्त ना आपको इसको रोटेट करना है सामने की ओर, ठीक है। मैं एक बार और करके बताता हूँ। नीचे जाओगे आप, फिर रोटेट करोगे, फिर ऊपर आओगे, फिर रोटेट करोगे, फिर नीचे जाओगे। ठीक ऐसे ही आप साइड चेंज कर लीजिए और अब अपनी दूसरी साइड पर ले आइए इसको, बैंड को पूरा, इसको पूरा खींचना है आपको, जिससे कि पूरा लोड है अब इस साइड में आ जाएगा और अच्छा खासा लोड आना चाहिए, ठीक है। और आप मेक श्योर करें कि आपके जो एल्बोज हैं वो पूरे सीधे रहें, बैंड ना हो, सीधे रहेंगे तो ज़्यादा लोड आएगा, ठीक है। और फिर इस पोजीशन में अगेन नीचे जाइए, फिर ऊपर आइए, फिर इसको रोटेट करिए, फिर नीचे जाइए, फिर ऊपर आइए, फिर रोटेट करिए।
आप इस एक्सरसाइज के 10 रेपिटेशन करिए एक साइड से और 10 रेपिटेशन दूसरी साइड से, और फिर आपका ये एक सेट हो गया, और फिर आप इसके 3 सेट करिए। तो गाइज अब बात करते हैं प्रो टिप की, जो जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था आपको बताने का, तो आपको क्या करना है, आपको जो सारी एक्सरसाइजेस है ना उनका सुपर सेट बना देना है। सुपर सेट यानी कि आपने जैसे मैंने आपको 5 एक्सरसाइजेस बताई ना, उन पांचों एक्सरसाइजेस को एक सेट के अंदर करना है। एग्जाम्पल पहली एक्सरसाइज जो मैंने आपको बताई थी, अब बिना ब्रेक लिए आपको सारी एक्सरसाइजेस एक ही सेट के अंदर करनी है, सिर्फ एक एक बार, यानी कि 30 सेकंड का आप लेग रेस करिए, 30 सेकंड का आप प्लैंक स्विच करिए, 30 सेकंड का आप बॉल स्विच करिए, 30 सेकंड का आप थेराबैंड करिए। तो ये यानी कि ये एक ही सेट के अंदर आ जाएगी। और ऐसे सुपर सेट के कम से कम 2 सुपर सेट लगाइए, और ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं सुपर सेट्स। अगर आपने पांचों एक्सरसाइज को एक सेट के अंदर करा तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव वर्कआउट बन जाएगा। आप ऐसा कर सकते हो कि आप शुरू की जो सारी एक्सरसाइजेस हैं उनके 3-3 सेट कर लो, और फिर बाद में जो टाइम बचा है उसमें 2 सुपर सेट कर लो सारी एक्सरसाइजेस का, तो वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव वर्कआउट हो जाएगा। तो गाइज़ ये थी आज की हमारी advance level core exercises. I hope आपको एक्सरसाइजेस अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर आपको एक्सरसाइजेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।